हेलो फ्रेंड्स, आज है थर्टी दिसंबर और इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे हम बहुत सारी जो भी मार्केट्स के ऊपर न्यूज़ निकल के आई है उनको दोस्तों इस वीडियो में कवर करेंगे। तो अपना अपने ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। सबसे पहले मार्केट्स की बात करें तो मार्केट्स आज 18,105 पर आपको बंद होते हुए देखने को मिले, जिसमें निफ्टी जो है वो 85.70 पॉइंट्स के साथ नीचे बंद हुआ एंड पॉइंट्स फोर सेवन परसेंट की आज बाजार में आपको बिकवाली देखने को मिली है। अब बात करें दोस्तों न्यूज़ के ऊपर तो डेफिनेटली सबसे पहले बात करते हैं हम यहाँ पे टाटा पावर के ऊपर। सो फ्रेंड, सबसे पहले बात करें टाटा पावर पे तो टाटा पावर जो बात चल भी रही थी कि यहाँ पर 1000 करोड़ के आसपास जो फंड रेज करने वाला था और ये फंड रेज हो चुका है। 1000 करोड़ रुपीस दोस्तों टाटा पावर ने रेज कर लिए हैं through NCDs non convertible debentures via private placement. तो प्राइवेट प्लेसमेंट जो एनसीडीज़ है उसके द्वारा कंपनी ने बेसिकली 1000 करोड़ रुपए यहाँ पर रेज कर लिए हैं। एंड अपने आप में कह सकते हैं यहाँ पर कि जिस प्रकार से लगातार कंपनी पैसे रेज कर रही है, स्पेशली दोस्तों यहाँ पर बीच में जो टीपीजी को स्टेक भी सेल की गई थी और वो भी जो पैसा आता हुआ नज़र आया था, वो भी कंपनी ने यही कहा था कि वो डेफिनेटली कंपनी को और आगे बढ़ाने में लगाएंगे। एंड अब लगातार दोस्तों टाटा पावर की जो रिन्यूएबल एनर्जी है वो डेफिनेटली बढ़िया काम करती हुई देखने को मिल रही है और रिन्यूएबल एनर्जी जो है वो टाटा पावर के 21% सप्लाई करती है। तो ये अपना आप में बेहद इंपॉर्टेंट है कि इस प्रकार से लगातार कंपनी जो है वो पैसा आपको आपको जुटाती हुई नज़र आ रही है। जैसे आपको मैंने बताया पहले भी कि यहाँ पर जो जापान की एम यू एफ जी बैंक के लास्ट फ्राइडे उन्होंने अनाउंस किया है कि एग्जीक्यूट किया है 450 करोड़ का sustainable trade finance facility for Tata Power. So overall जिस प्रकार से यहाँ पे कंपनी ने पैसे यहाँ पर कह सकते हैं रेस किए, वो अपना आप में इंपॉर्टेंट यही होगा आगे देखने में कि किस प्रकार से आगे चल के कंपनी का जो वो टाटा पावर रिन्यूएबल है वो बढ़िया करता है, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। बिकॉज इन्वेस्टर्स ने ज़रूर दोस्तों 2022 में टाटा पावर से इतने कोई खास रिटर्न्स नहीं कमाए, राइट। इन्वेस्टर्स ने पैसा नहीं बनाया है। बाकी अगर पावर सेक्टर के स्टॉक्स को देखेंगे तो वो बेहतर करते हुए नजर आए, बट इस साल हो सकता है कि टाटा पावर बढ़िया करता हुआ नजर आए। करंट अगर स्टॉक की बात करें तो आज कह सकते हैं टाटा पावर तब भी ठीक करता हुआ देखने को मिला, मार्केट्स में गिरावट आई, बट यहाँ पर बहुत बड़ा असर नहीं पड़ा। ज़रूर अपने हाई से स्टॉक जो है वो दो रुपये नीचे बंद हुआ है, बट ओवरऑल ठीक है। स्टॉक के अंदर आपको लाल निशान में कारोबार होता हुआ नज़र नहीं आया, ये अपना आप में बड़ी बात है। इस पूरे हफ्ते को अगर आप समअप भी करते टाटा पावर के लिए तो करीबन पाँच परसेंट का आपको गेन देखने को मिला है। लेकिन अगर लास्ट पूरा एक महीना देखेंगे तो सात से आठ परसेंट की गिरावट और पूरे साल भर की अगर मैं बात करता हूँ तो पूरा सात परसेंट के आसपास स्टॉक जो है वो आपको डाउन साइड में ट्रेड करता हुआ नजर आया है। तो डेफिनेटली अब एक्सपेक्ट यही करके चलते हैं कि 2023 जो है वो टाटा पावर के लिए एक अच्छा साल रहता हुआ नजर आए। अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट काउंटर के ऊपर।
सो दोस्तों अब बात करते हैं बायबैक के ऊपर। तो वेलस्पन इंटरप्राइजेस के द्वारा 235 करोड़ रुपीस के बायबैक को अनाउंस कर दिया गया है। दो सौ रुपये पर पे कंपनी जो है वो आपको बायबैक करती हुई देखने को मिलेगी। प्लस कंपनी ने अपनी इन्वेस्टर्स को साढ़े सात रुपये का स्पेशल डिविडेंड भी दिया है। बट वो अपने आप में अलग बात है कि देखिए जैसे अनाउंसमेंट आया तो स्टॉक के अंदर तेज़ी देखने को नहीं मिली, बिकवाली देखने को मिल गई और स्टॉक जो है वो आपको एक सौ चौंसठ रुपये के आसपास कारोबार करता हुआ नजर आया। सी हमेशा बायबैक का भी कोई रूट तय किया जाता है। सो अभी कंपनी ने क्या कहा है कि जो कम यहाँ पर कंपनी है वो अंडरटेक करेगी ऑलमोस्ट यहाँ one crore seventeen lakh fifty thousand equity shares of face value rupees 10 each at the buyback price of 200 per equity share for an aggregate amount of 235 crore. तो ये 235 करोड़ का दोस्तों पूरा बायबैक रहता हुआ, 235 करोड़ का पूरा बायबैक रहेगा, जिसमें कंपनी जो है वो अपने शेयर कैपिटल और रिजर्व्स का इस्तेमाल करती हुई नजर आएगी। ये अपने आप में इंपॉर्टेंट बात है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि देखिए कंपनी ने डिविडेंड का भी पे आउट किया है अपने इन्वेस्टर्स को, करीबन वन टाइम स्पेशल डिविडेंड दिया है साढ़े सात रुपये इक्विटी शेयर का, तो वो भी अपने आप में बढ़िया है, इसमें कोई बुरा आपको देखने को नहीं मिलेगा। जो डिविडेंड है वो ये भी कहा कह दिया गया है, उसकी रिकॉर्ड डेट आप मान सकते हैं ग्यारह जनवरी रखी गई है और वो ट्वेंटी जनवरी से पहले पहले पेड भी हो जाएगा। ये साफ साफ दोस्तों अनाउंसमेंट आता हुआ देखने को मिला है। स्टॉक में अगर आप देखेंगे तो बीच में एक ज़रूर तेज़ी आई थी जैसे ही वो अनाउंसमेंट आया, बट उसके बाद स्टॉक फिर नीचे चले गया। तो बाज़ार ने बहुत ज़्यादा इसको कह सकते हैं तारीफ योग्य नहीं लिया बेसिकली, because अगर अच्छा होता तो स्टॉक ज़रूर यहाँ पे रिएक्शन देता, बट क्योंकि 200 के बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं आप कह सकते हैं, तो ये है कि आ भी सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मार्केट्स ने अगर साथ दे दिया लास्ट पाँच दिनों में, क्योंकि खबर चल ही रही थी तो 10 परसेंट पहले ही बढ़ चुका था और लास्ट एक महीने में स्टॉक जो है वो six point two seven percent बढ़ा है और पूरे साल के अंदर सेवेंटी फाइव परसेंट के मैसिव रिटर्न स्टॉक ने क्लॉक किए। तो अपने आप में बढ़िया किया है और अब यहाँ पर आगे भी ये सुर्खियों में रहता हुआ नजर आएगा। अब दोस्तों बात करते हैं एनटीपीसी के ऊपर। तो एनटीपीसी ने एनटीपीसी ने कमीशन कर लिया है अपना first part capacity of 23 megawatt Solapur solar power project in Maharashtra. तो फर्स्ट पार्ट दोस्तों इसका कंप्लीट हो चुका है। अपने आप में ये बढ़िया खबर है कि कंपनी जो है वो अपने प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट भी करती हुई नजर आ रही है। फर्स्ट पार्ट जो इसका वो कंप्लीट कर दिया गया है। ये खबर निकल के आ गई थी, सोलर पीवी प्रोजेक्ट जो है महाराष्ट्र का वो कंप्लीट डिक्लेयर जो हो चुका है, कंप्लीट हो चुका है basically. First part successfully commission company ने कर लिया है, इसका कंपनी ने मेजर अनाउंसमेंट दे दिया है। With this stand alone installed and commercial capacity of NTPC has become five eight two six nine megawatt, while group installed and commercial capacity of NTPC has become seven zero eight eight four megawatt. तो ये कंपनी ने दोस्तों अनाउंस किया है।
The power major has been commissioning renewable projects on a monthly basis with a cumulative addition of 1300 megawatt of renewable energy in the current fiscal. तो अपने आप में ये भी बड़ी बात है कि on a monthly basis company जो है वो ऑलमोस्ट 1300 मेगावाट के प्रोजेक्ट्स को कंप्लीट करती आ रही है, कमीशन करती आ रही है इस करंट फिस्कल ईयर के अंदर। तो ये भी अपने आप में बढ़िया न्यूज़ निकल के आई है। एक और दोस्तों जो न्यूज़ निकल के आई थी एनटीपीसी पे, वो भी आपको बताता हूँ कि जो एनटीपीसी उन्होंने सेकेंड जो पार्ट है वो 50 मेगावाट का जो थ्री हंड्रेड पूरा मेगावाट है नोखरा सोलर पावर प्लांट जो राजस्थान के अंदर है, उसको पूरा करके कंपनी जो है वो करीबन कैपेसिटी 150 मेगावाट तक ले आएगी उस प्रोजेक्ट को पूरा कंप्लीट करके। ये भी न्यूज़ अपने आप में निकल के आई है। तो अपने आप में कह सकते हैं कि कंपनी के पास ऑर्डर्स भी बढ़िया है, कंपनी उसको कमीशन भी कर रही है। ये एक अच्छा स्टेप है। ऐसी इंपॉर्टेंट ये होता है कि हमेशा अपने प्रोजेक्ट्स को सही डायरेक्शन में लेके जाए, प्लस जल्दी करे, और वो कंपनी करने में लगातार आपको सक्षम नज़र आ रही है। अब दोस्तों बात करते हैं BANDHAN BANK के ऊपर। तो BANDHAN BANK के ऊपर ये न्यूज़ अपने आप में बहुत बड़ी न्यूज़ है, बिकॉज जो स्ट्रेस लोन था उसको 801 करोड़ के अंदर कंपनी ने एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को बेच दिया है। अब 801 करोड़ जरूर कंपनी का सारे हैं, बट ये बात ध्यान रखिएगा कंपनी को एक बहुत बड़ा अमाउंट इसको राइट ऑफ करना पड़ा था। और ये आप कह सकते हैं कि अपने आप में बहुत बड़ी दिक्कत वाली बात है कि लगातार दोस्तों जो कंपनीज है, जो बैंक्स स्पेशली कंपनीज जो बैंक्स है वो जिस प्रकार से लगातार काम कर रहे हैं और जिस प्रकार से एक बहुत बड़े अमाउंट्स को राइट ऑफ करते हुए नजर आ रहे हैं, वो बहुत बड़ा सिरदर्द बन चुका है। अब private lender bank BANDHAN BANK की अगर मैं बात करता हूं तो उन्होंने करीबन 8,897 करोड़ का जो स्ट्रेस लोन था वो 801 करोड़ के कंसिडरेशन में ख़त्म किया है। तो ये आप मान के चलिए जो करीबन 8,897 करोड़ जो कंपनी को राइट ऑफ यहाँ पर बेसिकली कर दिया था उसको 801 करोड़ में एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को बेच दिया है। अब ये दोस्तों अलग से एक प्रोसेस होता है जिसमें जो ग्रुप लोन होता है उसको ट्रांसफ़र कर देता है, एक technical, technically right off portfolio जो होता है उसको एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को बेच दिया जाता है। तो ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। ये है कि दोस्तों कुछ ना आने से अच्छा कुछ आ गया, बिकॉज 8,897 करोड़ वैसे ही जा रहे थे। अब एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को देखिए 801 करोड़ के आसपास का कंपनी ने अब बेसिकली आप सेटलमेंट के लीजिए, कंसिडरेशन के लीजिए, ये सब कुछ जो है वो कंपनी ने कर दिया है। ये BANDHAN BANK ने आज अपनी रेगुलेटरी फाइलिंग में बता दिया है कि इस प्रकार से कंपनी ने काम किया है। अब BANDHAN BANK की भी अगर आप नज़र डालेंगे स्टॉक के ऊपर तो स्टॉक इस आज के दिन तो कुछ खास करता हुआ नज़र नहीं आया। लास्ट फाइव डेज़ की अगर मैं बात करता हूँ दो परसेंट, लास्ट एक महीने में स्टॉक जो है वो आपको आ, कह सकते हैं आधा परसेंट के आसपास गिरता हुआ नजर आया। पूरे साल भर में सात परसेंट नीचे रहा है, बल्कि निफ्टी बैंक बढ़िया करता हुआ नजर आया, उसमें भी पार्टिसिपेशन नहीं दिया। लास्ट सिक्स मंथ्स में बारह परसेंट और कह सकते हैं अभी तक जो BANDHAN BANK है वो पचास परसेंट टूट चुका है। तो BANDHAN BANK ने कुछ खास अपने इन्वेस्टर्स को रिटर्न्स कमा के नहीं दिए, बट अब माना जाता है कि यहाँ से BANDHAN BANK बढ़िया करता हुआ नजर आएगा। अब यही है कि देखना पड़ेगा कंपनी के फाइनेंशियल्स किस प्रकार के रहते हैं।
अब दोस्तों बात करते हैं आखिरी अपडेट जो है एनलॉन टेक्नोलॉजी के ऊपर। तो आज का जो सब्सक्रिप्शन निकल के आया है एनलॉन टेक्नोलॉजी का, वो अपना आप में और भी बेहतर हुआ है। क्यू आई के द्वारा 9.24 टाइम्स, एच एन के द्वारा 73.43 टाइम्स, और जो मैंने आपको कल कहा था कि रिटेल कैटेगरीज को मोर देन 100 टाइम सब्सक्राइब कर ही देगी, तो 113 टाइम्स जो है वो रिटेल पोर्शन सब्सक्राइब हो गया है। कुल मिलाकर ये इशू दोस्तों अभी तक 75 टाइम्स आपको सब्सक्रिप्शन जो है वो लाता हुआ नजर आ चुका है। तो अपना आप में एक मैसिव सब्सक्रिप्शन आ रहा है इस IPO के अंदर। फर्स्ट डे को अगर आप देखेंगे तो 21.92 टाइम सब्सक्राइब हुआ था और सेकंड डे 75 टाइम सब्सक्राइब हुआ है। तो इस S M E I P O के अंदर आप बहुत बढ़िया सब्सक्रिप्शन देख रहे हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends watching this video.